Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों, आज 21 नवंबर को इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से नाविक जीडी, डीवी और यांत्रिक का तीनों शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी के साथ आज के तीनों शिफ्ट का कंप्लीट रिव्यू शेयर करने वाला हूं। इसके अलावा दोस्तों आज के तीनों शिफ्ट में मैथ्स और रीजनिंग के कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करवाऊंगा। और दोस्तों आपके बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे भी हैं जो पिछले दिनों से ही रिपीट हो चुके हैं, तो अगर आपका भी एग्जाम आगे आने वाले दिनों में है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। हो सकता है कि जो मैथ्स और रीजनिंग का कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पर आपको करवा रहा हूँ बिल्कुल सिमिलर कॉन्सेप्ट आपको कल और परसों के पेपर में भी देखने को मिल जाए। दोस्तों अगर आप इन सारे क्वेश्चंस का PDF Download करना चाहते हो तो PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से Download कर लेना। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए दोस्तों अब आज का Lecture स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मैथ्स और रीजनिंग की बात करेंगे, after then GK and English के क्वेश्चंस देखेंगे। तो अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स में दोस्तों आपका जो क्वेश्चन रिपीट हुआ है पिछले दिनों से, वो क्वेश्चन यह था कि क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था कि ए और बी, ठीक है, एक मिनट यहाँ पर मैं एक बार पेन ले लेता हूँ जरा। ए और बी, ठीक है, दो क्वांटिटी है और इसका जो होल स्क्वायर है इसका वैल्यू आपका दे दिया गया है 25। इसके अलावा ए इंटू बी का वैल्यू दे दिया गया है आपका 10। तो आपको बताना है कि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा। जिन लोगों ने मेरा कल का रिव्यू वीडियो देखा होगा या फिर कल के तीनों शिफ्ट का जो मैंने मैथ्स का एक कंप्लीट एनालिसिस अपलोड किया था उसमें भी मैंने आपको इसी पैटर्न के क्वेश्चंस करवाए थे। यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे तो देखिए ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी और इसका अगर हम होल स्क्वायर करते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two into A into B. अब हमें बताओ कि ए और बी का होल स्क्वायर तो हमें ऑलरेडी मालूम है कि 25 है, तो इसकी जगह हम क्या लिख देंगे 25। यहाँ पर हमें ए स्क्वायर और बी स्क्वायर इन्हीं दोनों को हमें फाइंड करना है ना, plus two into A into B का मान क्या दिया गया है, ए इंटू बी का मान 10 दिया गया है यहाँ पर, तो ये हमारा क्या हो जाएगा A square plus B square plus twenty equal to twenty five. तो यहाँ से अगर हम ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का वैल्यू निकालना चाहें तो क्या होगा, 25 माइनस ट्वेंटी यानी कि 5 आपका करेक्ट आंसर है। तो जिन लोगों ने भी यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा 10 से 12 सेकंड में आपका एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपका 5 आ रहा था आंसर एग्जाम में भी तब आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह था दोस्तों आपका मैथ्स का पहला क्वेश्चन। इसके बाद मैथ्स का सेकंड जो क्वेश्चन पूछा गया था वो इस प्रकार से था कि tan four degree into tan forty three degree into tan forty seven degree into tan eighty six degree और आपको इसका मान बताना था। दोस्तों आपका यह जो क्वेश्चन आया था ना, ये आपके इस कोस्ट गार्ड में जीडी में जो आपका पेपर 2 होता है वहां पर पूछा गया था।
तो इसे हम सॉल्व करेंगे दोस्तों tan ninety minus cot theta, ठीक है। टेन नाइन्टी माइनस थीटा करेंगे तो इसका वैल्यू क्या आएगा, कॉट थीटा, और इसी फॉर्मूले को यूज करके हम इसका वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ पर अगर आप हर एक का ऐसे ही करोगे, जैसे देखो टेन फोर्टी है ना, तो इसे हम कैसे लिखेंगे, टेन फोर्टी को नाइन्टी माइनस करेंगे, वहां पर कॉट डिग्री निकाल लेंगे, फिर टेन फोर्टी थ्री का निकाल लेंगे कॉट डिग्री, टेन फोर्टी सेवन का इसी प्रकार कॉट निकालेंगे एंड टेन एटी सिक्स का निकालेंगे। तो इन सभी को निकालने के बाद आपका जो फाइनल वैल्यू आएगा वो आपका एक आना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ जो आपके एग्जाम में इसी बार पूछे गए हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि अगर tan x equal to three upon four है तो आपको बताना है कि साइन टू एक्स का मान क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर साइन टू एक्स का मान हम कैसे निकालेंगे, तो इसका मान निकालने के लिए sine two x equal to होता है two into sine x into cos x, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, टू इंटू साइन एक्स हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव और कॉट एक्स क्या हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। यह हमने कैसे निकाला दोस्तों, फोर और फाइव। तो यहाँ पर अगर आप ट्रिएंगल को रखोगे, टेन थीटा का मतलब परपेंडिकुलर और बेस, तो इससे आप हाइपोटेनस निकाल सकते हो आपका फाइव, और इसी को हमने यहाँ पर पुट किया है। तो सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व और twelve into two twenty four divided by twenty five, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपकी जो साइन टू एक्स है इसका आंसर आना चाहिए twenty four upon twenty five. इसके बाद एक और बहुत ही खूबसूरत सा सवाल देखेंगे हम यहाँ पर मैथ्स का आपका। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि अगर x plus one by x का वैल्यू दे दिया गया है हमें, क्या इसका वैल्यू हमें दे दिया गया है three plus two root two. एक मिनट यहाँ पर रुक जाओ, देखो x का वैल्यू क्या दे दिया गया है, x का वैल्यू हमें दे दिया गया है three plus two root two, और आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि आपको बताना है under root x plus one y under root x का मान क्या होगा। दोस्तों अगर आप में से किसी कैंडिडेट ने इस साल airforce Y group exam दिया होगा तो आपने देखा होगा कि लगभग 16 शिफ्ट में आपके पेपर हुए थे और वहां पर आपके 10 से 11 शिफ्ट में ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन पूछ लिए गए थे। फिर से आपके कोस्ट गार्ड में भी उसी पैटर्न पर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप सभी लोग एक बार कॉन्सेप्ट को समझ लो, आगे जो भी आपके एग्जाम आएंगे वहां पर आपको फिर प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए अगर x का वैल्यू इतना दिया गया है तो हम इसका रेसिप्रोकल फाइंड करेंगे इसके साथ में, यानी कि वन अपॉन एक्स क्या होगा three plus two root two. और अगर आपने नाइन्थ क्लास में मैथ्स अच्छे से पढ़ा होगा तो रेशनलाइजेशन का प्रोसेस आपको पता होगा। इस पॉइंट को हम अगर रेशनलाइज करना चाहें तो ऊपर में आपका three minus two root two हो जाएगा और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा three minus two root two. यहाँ पर रेशनलाइज करने के बाद दोस्तों इसका जो वैल्यू निकल कर आएगा वो आपका आएगा three minus two root two, और यह किसका होगा वन अपॉन एक्स का होगा। तो x का वैल्यू हमें पता चल चुका है, वन अपॉन एक्स का वैल्यू हमने निकाल लिया। तो हम क्या लिखेंगे x plus one upon x equal to three plus two root two plus three minus two root two.
तो यहाँ से आपका टू रूट से टू रूट्स कट गया, यानी कि x plus one by x equal to क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। यहाँ अगर हम माइनस टू करेंगे तो यहाँ पर भी हम माइनस टू कर सकते हैं। अब अगर आप इसका स्क्वायर निकालोगे यहाँ पर करके तो आपका इधर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा घटने के बाद, और इसका अगर आप स्क्वायर हटाओगे तो अंडर रूट वन भाई यही होगा ना, और ये आपका आ जाएगा अंडर रूट में, यानी कि प्लस माइनस टू। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करने के बाद आपका आंसर आएगा प्लस माइनस टू। क्लियर है सभी का यहाँ तक? चलिए इसके बाद एक और क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, आपका रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या था दोस्तों कि एक दो छः एक्स और छत्तीस। बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हुए हैं। एक्चुअली में यहाँ पर हो क्या रहा है, इस पैटर्न को समझिए। एक और दो को अगर आप देखोगे तो एक में अगर हम दो से गुना करेंगे तो हमें दो मिलता है। वापस से अगर आप दो में तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको छः मिलेगा, लेकिन अगर छः में चार से मल्टीप्लाई कर दोगे तो चौबीस तो मिलेगा, लेकिन चौबीस का अगला टर्म नहीं आएगा। तो हमें पहला दोनों टर्म तो पता चल गया कि पहले हम दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं फिर तीन से कर रहे हैं। अब हम क्या करते हैं कि छः में वापस से दो से मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो हमें बारह मिल रहा है, और बारह में अगर तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा छत्तीस, जो कि आपका लास्ट टर्म आ रहा है। यानी कि दोस्तों इसी पैटर्न पर यह सीरीज आगे बढ़ रही है, पहले दो से मल्टीप्लाई, फिर तीन से, फिर दो से, फिर तीन से। तो यहाँ पर आपका छः के बाद छः गुना दो क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। एक्स की जगह पर आपका बारह आना चाहिए। इसके बाद रीजनिंग का ही एक और बहुत ही खूबसूरत सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी आप सभी लोग समझ लीजिए। क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया कि चार सोलह आठ चौसठ एक्स दो सौ छप्पन, आपको बताना है कि एक्स का वैल्यू क्या होगा। देखिए अगर आप चार का स्क्वायर निकालोगे तो आपको सोलह मिलेगा ना, उसी प्रकार से अगर आप आठ का स्क्वायर निकालोगे तो आपको चौसठ मिलेगा। तो हम कितने का स्क्वायर निकालें जिससे कि हमें दो सौ छप्पन मिले। तो दोस्तों आपका जो दो सौ छप्पन है ना वो सोलह का स्क्वायर होता है, तो x की जगह पर आपका वैल्यू जो आना चाहिए वो आपका सिक्सटीन होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक आपका एज रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें राम और उसके फादर के कुछ एज दिए गए थे और उसी के अकॉर्डिंग आपको आगे क्वेश्चन सॉल्व करना था। एक और रीजनिंग का क्वेश्चन था two seven twenty three dash two twenty और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क थी। तो यहाँ पर आपका क्या आना चाहिए, देखिए दो गुना तीन प्लस एक क्या हो जाता है सात, सात गुना तीन प्लस दो आपका तेईस, तो तेईस गुना तीन करेंगे तो उनहत्तर और उनहत्तर प्लस तीन क्या हो जाएगा बहत्तर। अब बहत्तर में अगर आप चार से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा दो सौ सोलह और दो सौ सोलह में चार ऐड करने पर दो सौ बीस आएगा। तो यहाँ पर आपकी जो खाली स्थान है, खाली स्थान पर सेवेंटी टू आना चाहिए था। सो गाइज ये आपका टोटल मैथ्स एंड रीजनिंग का क्वेश्चन जो अभी तक मुझे मिले हैं उनका सॉल्यूशन मैंने आपको करवा दिया। अब देखते हैं कि जीके में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जीके में दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आया था कि कबड्डी में टोटल खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। दोस्तों कबड्डी जो खेल होता है ना, इसमें टोटल प्लेयर्स की संख्या होती है सेवन, ठीक है। इसमें एक टीम में सात खिलाड़ी खेलते हैं।
इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया था कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो दोस्तों पहली भारतीय महिला का नाम है बछेंद्री पाल। ठीक है, यहाँ पर करेक्ट आंसर है बछेंद्री पाल। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए केवल फर्स्ट इंडियन, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा अवतार सिंह। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर केमिस्ट्री का पूछा गया था कि जो मैटर होता है यानी कि जो पदार्थ होता है इसका सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होगा? तो दोस्तों जो भी मैटर होते हैं ना, इन सभी का स्मॉलेस्ट यूनिट आपका एटम कहलाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर हम किसी पिल्लो को एक स्टिक से पीटते हैं, ठीक है, आप या फिर कोई बेडशीट को या फिर पिल्लो को स्टिक से पीटते हो तो देखते होगे कि उसमें से बहुत सारा धूल उड़ता है। तो वह धूल किस कारण से उड़ता है? यह उड़ता है दोस्तों आपकी न्यूटन के पहले लॉ के कारण। और न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या कहता है? Every action has equal and opposite reaction, यानी कि जो आप एक्शन करोगे बिल्कुल आपका उसका इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। इसलिए जब हम स्टिक से पीटते हैं तो धूल हमारा वापस उड़ता है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था कि सॉरी यहाँ पर ध्यान देना, जो आपको मैंने अभी बताया था ना स्टिक से पीटने वाला, ये आपका न्यूटन का थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग है, इसे आप सभी लोग सुधार लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों कि निहारिका क्या होता है, ठीक है, निहारिका क्या होता है, यह भी आपका ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। तो दोस्तों निहारिका जो है ना, यह क्लाउड का एक टाइप है, ठीक है, क्लाउड भी अलग अलग तरह के होते हैं, तो यह आपका क्लाउड का ही एक टाइप है जिसमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में डस्ट पाए जाते हैं, हाइड्रोजन गैस पाया जाता है एंड हीलियम गैस पाया जाता है। तो ऐसे जो गैस के कॉम्बिनेशन वाले क्लाउड होंगे इसे हम निहारिका कहते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जो गोवा राज्य है वो कब आजाद हुआ? तो दोस्तों आपका जो गोवा है वो आजाद हुआ था 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को। किसके द्वारा आजाद किया गया था? तो यह आजाद हुआ था दोस्तों पुर्तगालियों के हाथ से। इसके बाद आपका एक फोटो इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट आपका ज्योग्राफी का क्वेश्चन था कि जो नागा अर्जुन डैम है, ठीक है, नागा अर्जुन डैम वो किस नदी के है? तो दोस्तों नागा अर्जुन डैम आपकी कृष्णा नदी के तट पर बना हुआ है। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा था कि फुटबॉल में टोटल खिलाड़ियों की संख्या क्या होती है? तो दोस्तों फुटबॉल में एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या टोटल ग्यारह होती है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आया था आपका कि लेट्स किल गांधी, ठीक है, यह एक पुस्तक का नाम है और आपको बताना था कि यह बुक किसके द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों यह जो आपकी पुस्तक है लेट्स किल गांधी, यह आपकी लिखी गई थी तुषार गांधी के द्वारा। इसके बाद एक और क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है जो कि Airforce में भी पूछा गया था इसी साल। सन का जो आउटर मोस्ट लेयर होता है, सन का जो सबसे बाहरी लेयर है, उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों सन के जो बाहर लेयर है इसे हम बोलते हैं कोरोना, ठीक है, या फिर आप इसे हिंदी में सूर्य किरीट के नाम से भी जानते हो।
इसके बाद बात करते हैं अगला क्वेश्चन का। तो फिजिक्स में अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्क का एसआई यूनिट क्या होगा। दोस्तों वर्क का जो एसआई यूनिट है ना वो आपका जूल होता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं पिछले दिनों की तो वहां पर आपका डायमेंशन पूछ लिया गया था और आज के जो आपके शिफ्ट हो रहे हैं उन सभी में एसआई यूनिट पूछा जा रहा है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आया था कि जो उगादी नृत्य है, ठीक है, उगादी नृत्य यह किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों जो उगादी नृत्य है यह आपके संबंधित है आंध्र प्रदेश से। इसके बाद बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर पूछा गया था आपके एग्जाम में, वो पूछा गया था कि जो रेसिस्टेंट होते हैं, ठीक है, रेसिस्टेंट, उसमें किस वायर का यूज किया जाता है। तो दोस्तों रेसिस्टेंट में आपका यूज किया जाता है नाइक्रोम का, जो कि निकेल एंड क्रोम दोनों के कॉम्बिनेशन का अलॉय होता है। और दोस्तों यह जो आपका क्वेश्चन है ना, रेसिस्टेंस में कौन सा वायर यूज किया जाता है, यह आपका एयरफोर्स एग्जाम का भी सबसे फेवरेट क्वेश्चन है और लगभग हर साल किसी न किसी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये टोटल दोस्तों आपके जीके एंड साइंस के क्वेश्चन थे। अब लास्ट में हम चार पांच इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि ये खाली स्थान था और यहाँ पर पूछा गया था आपका कि youngest man has going to school. तो यहाँ पर आपका जो प्रीपोजिशन यूज किया जाएगा दोस्तों आर्टिकल, वो आपका द आर्टिकल का यूज किया जाएगा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों यहाँ पर, वो यह था कि एडेप्ट का सिनोनिम आपको बताना है। तो एडेप्ट का सिनोनिम क्या हो जाएगा आप कमेंट करके जल्दी से बताना। इसके अलावा एक क्वेश्चन आया था कि भगत सिंह को फांसी कब दिया गया है। दोस्तों भगत सिंह को फांसी चढ़ाया गया था 23 मार्च को, ठीक है, और ईयर कौन सा था, तो ईयर था आपका 1931। इसके बाद अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश में जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वो यहाँ पर पूछा गया था दोस्तों इंपैथी का एंटोनिम। इंपैथी का आपसे एंटोनिम पूछा गया है। तो इंपैथी का मतलब होता है दोस्तों सहानुभूति, यानी कि किसी के प्रति जो काइंडनेस होती है ना उसे हम इंपैथी बोलते हैं। अगर इसके एंटोनिम बात करें यानी कि अपोजिट वर्ड की, तो अपोजिट इसका हो जाएगा डिटैचमेंट। सो गाइज इसी के साथ अभी तक के आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे आज के तीनों शिफ्ट में, उन सभी का सोल्यूशन मैंने आपको करवा दिया। बाकी के जो भी क्वेश्चन आपके बचे हुए रह गए होंगे मैथ्स के, जीके के, रीजनिंग एंड इंग्लिश, उन सभी का सोल्यूशन मैं आपको अगले वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, और मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।